नमस्कार, Vistaar News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ भारत सूरज। बुलेटिन में खबरों की शुरुआत करेंगे। सबसे पहली खबर छत्तीसगढ़ से है, जहां Baloda Bazar में CM Vishnu Deo Sai कसडोल पहुंचे, जहां तमाम नगर पंचायत में उनका कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। मुख्यमंत्री ने लवन में चुनावी सभा को संबोधित भी किया। बीजेपी प्रत्याशी kamlesh jangde को जिताने की जनता से अपील की। इस दौरान बड़ी संख्या में रिटायर्ड अधिकारी कर्मचारियों ने बीजेपी की सदस्यता ली। इसके अलावा कांग्रेस कार्यकर्ताओं को मुख्यमंत्री ने पार्टी की सदस्यता भी दिलाई और कहा कि आने वाले समय में बीजेपी छत्तीसगढ़ में तमाम के तमाम सीट जीतेगी, साथ ही साथ जनता का विश्वास भी बीजेपी के साथ बना रहेगा। झाबुआ में एफएसटी ने एक बस से बहत्तर किलो चांदी के आभूषण जब्त किए हैं, जिसकी कीमत सत्तावन लाख रुपए बताई जा रही है। बस में ये जेवरात प्लास्टिक के कार्टून में रखे हुए थे। एफएसटी की टीम गुजरात बॉर्डर पर चेकिंग में जुटी हुई थी। अचानक मुखबिर से एक बस में चांदी के जेवरात रखे होने की सूचना मिली, जिसके बाद बस की जांच की गई और चांदी के जेवरात से भरे तीन कार्टून बरामद किए गए हैं। हैरानी की बात यह है कि आभूषणों का मालिक कौन है, इस बात का अब तक पता नहीं चल पाया है।
चेकिंग पे पाया गया कि एक महासागर ट्रेवल्स की बस जो राजकोट से इंदौर जा रही थी, उस पर जब रुकवाया गया, उसके डिग्गी को चेक किया गया, उसके तीन संदिग्ध बोरे मिले, जिनको जब चेक किया गया तो उनका वारिस, उन बोरों का वारिस कोई नहीं था। उसमें लगभग बहत्तर किलो, किलोग्राम के आसपास की चांदी थी, जिसका बाजार मूल्य लगभग छप्पन सत्तावन लाख के आसपास है।
मऊ अगली खबर मध्य प्रदेश से है, जहां भिंड के मऊ में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने कांग्रेस प्रत्याशी फूल सिंह बरैया को जिताने की जनता से अपील की। वहीं उन्होंने बीजेपी पर हमला भी बोला। उन्होंने कहा कि अभी पीएम मोदी की गारंटी चाइना माल है, जिसकी कोई गारंटी नहीं है, वही मोदी की गारंटी है। उन्होंने बीजेपी में शामिल होने वाले कांग्रेस नेताओं को लेकर कहा कि अभी जो लोग बीजेपी में शामिल हुए हैं, चुनाव के बाद वही लोग वापस से कांग्रेस में आ जाएंगे, वो कहीं के नहीं हैं। चुनाव के बाद पता चल जाएगा कि जो लोग बीजेपी में गए हैं उनकी जगह क्या है।
सुख दुख के साथी नेता, पूर्व नेता प्रतिपक्ष आदरणीय डॉक्टर गोविंद सिंह जी, मंच पर विराजमान हमारे लोगों के बीच में इस चुनावी सभा में दिल की गहराइयों से आप सबको प्रणाम।
इसी को करेंगे भिंड के मऊ में। तो वहीं भिंड के मऊ में यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने भी कांग्रेस पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कांग्रेस को भ्रष्टाचार की अम्मा तक कह डाला। उन्होंने कहा कि 2024 का चुनाव आपको 100 से आगे लेकर जाएगा।
आपको बता दें कि बीजेपी के तरफ से लगातार चुनाव का प्रचार किया जा रहा है। बड़े-बड़े दिग्गज नेता अलग-अलग जगह कैंप कर रहे हैं। इस बीच उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री का ये बहुत बड़ा बयान सामने आया है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Vistaar News, क्योंकि विस्तार पर खबरों की रफ्तार कभी नहीं थमती। नमस्कार।